नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अजय मौर्य और स्वागत है आप लोगों का Ajay sirji यूट्यूब चैनल पर। साथियों, कुछ मित्रों का प्रश्न था कि सर बता दीजिए कि कर्मचारी को पेंशन किस आधार पर मिलती है। तो साथियों, आप लोगों को बताना चाहता हूं कि सन 2004 के बाद से जितने कर्मचारी नियुक्त हो रहे हैं उनको पेंशन योजना का लाभ नहीं मिल रहा, अर्थात उनके लिए एक नई पेंशन स्कीम सरकार ने लॉन्च किया है। लेकिन साथियों 2004 के पूर्व में जिनकी नियुक्ति हुई थी उनको पुरानी पेंशन योजना का लाभ मिल रहा है। तो पुरानी पेंशन योजना किस आधार पे लागू होती है, अर्थात कैसे जानेंगे कि किसी कर्मचारी को कितना पेंशन मिलेगा, तो चलिए इस वीडियो में देख लीजिए। तो यहाँ देख लीजिए साथियों, कर्मचारी की पेंशन किस आधार पर बनती है, तो कैसे कैलकुलेशन करेंगे कि किसी कर्मचारी को कितना पेंशन मिलेगा। तो यहाँ देख लीजिए साथियों, रिटायर्ड होने पर अंतिम सैलरी के मूल वेतन का आधा करके उस पर वर्तमान का महंगाई भत्ता जोड़कर पेंशन बनती है। तो साथियों, जब कोई कर्मचारी रिटायर हो जाता है तो जितना पैसा पाता है अंतिम सैलरी, तो देखा जाता है कि उसका मूल वेतन कितना है। उस मूल वेतन पे साथियों डीए लगता है। क्या लगता है साथियों? महंगाई भत्ता को जोड़ा जाता है और तब पेंशन बनती है। तो चलिए एक उदाहरण के द्वारा हम लोग समझते हैं कि वर्तमान में यदि कोई शिक्षक रिटायर हो रहा है तो वह कितना पाएगा और साथियों उसको पेंशन कितना मिलेगी। तो यह एक उदाहरण स्वरूप है साथियों, यहाँ हमने एक कर्मचारी की अंतिम सैलरी ली है साथियों। तो यहाँ देख लीजिए साथियों, कर्मचारी की अंतिम सैलरी, पहले अंतिम सैलरी पे देख लीजिए अंतिम सैलरी कितनी है, तब हम लोग उसके पेंशन पे जाते हैं। तो यहाँ देखिए, मान लीजिए इस समय जुलाई 2021, समझ रहे हैं ना। वैसे तो आपको पता है कि टीचर कब रिटायर हो जाते हैं, मार्च में ही हो जाते हैं साथियों, ठीक है। तो इसलिए आपको बताना चाहता हूँ कि अंतिम सैलरी देख लीजिए, अंतिम सैलरी मूल वेतन मान लीजिए कब रिटायर हो रहे हैं, मार्च में। यदि कोई शिक्षक मार्च, मार्च में या 2021 में यदि कोई शिक्षक रिटायर हुए हैं तो मान लीजिए उनका मूल वेतन कितना है, यदि इकहत्तर हज़ार सौ रुपये है तो उनको डीए उस समय सत्रह प्रतिशत मिल रहा था। तो इकहत्तर हज़ार सौ का सत्रह प्रतिशत डीए लगाएंगे तो बारह हज़ार सत्तासी रुपया मिलेगा और मकान किराया भत्ता अट्ठारह सौ सत्तर रुपया उनको मिल रहा है। तो कुल वेतन, कुल इनको अगर जोड़ा जाए, इन तीनों का टोटल किया जाए तो पचासी हज़ार सत्तावन रुपये हो रहा है, जिनमें एक कटौती बीमा की होती है जिसको हम जीआईएस की कटौती कहते हैं, सत्तासी रुपये की होती है। तो इस सत्तासी रुपये को क्या करेंगे साथियों, हम इसमें से माइनस कर देंगे, इसमें से सत्तासी रुपया माइनस हो जाएगा तो नेट सैलरी उनकी कितनी है, चौरासी हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। अर्थात अगर रिटायर हो रहे हैं तो उनको मिल रहा है कितना, चौरासी हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। यह उदाहरण स्वरूप बता रहा हूँ साथियों, अब कोई अगर रिटायर हुआ होगा मार्च में तो कोई गारंटी नहीं कितना है पाएगा, उसकी पोस्टिंग कब हुई थी, उसका मूल वेतन कितना था, उस आधार पर उसको मिलेगा। यहाँ यह नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ एक उदाहरण लिया हूँ कि इतने मूल वेतन इकहत्तर हजार, इकहत्तर हजार सौ रुपये मूल वेतन वाला शिक्षक यदि मार्च 2021 में रिटायर्ड हो रहा है तो वो कितना पाएगा साथियों? यहाँ देख लीजिए चौरासी हजार नौ सौ सत्तर रुपया उसकी अंतिम सैलरी होगी। अब आते हैं कि उसको पेंशन कितना मिलेगा, तो यहाँ आपको देख दिखाना चाहता हूँ, यहाँ आप देख लीजिए कर्मचारी की पेंशन। अब कर्मचारी की पेंशन आप यहाँ से देख लीजिए, मूल वेतन आप देखिए इकहत्तर हजार सौ रुपये, इकहत्तर हजार सौ रुपये क्या था, कर्मचारी का मूल वेतन था, लेकिन पेंशन में उसका आधा हो जाएगा, तो इकहत्तर हजार सौ रुपये का आधा हो गया तो पैंतीस हजार पाँच सौ पचास रुपया हो गया साथियों, पैंतीस हजार पाँच सौ पचास रुपया हो गया। और डीए कितना उनको मिल रहा है, मिला होगा सत्रह प्रतिशत, क्योंकि वेतन पे भी उतना मिल रहा था उसमें वर्तमान में सत्रह प्रतिशत डीए था, तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास का अगर सत्तर प्रतिशत निकालेंगे तो छः हज़ार तिरालीस रुपये पचास पैसे होगा साथियों। और इनको जोड़ेंगे तो कुल बनेगा कितना, इकतालीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपये पचास पैसे। अगर पचास पैसे को हम एक रुपये में कन्वर्ट कर लें तो इकतालीस हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपये, इकतालीस हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपया उनको पेंशन बनेगी। अब यही देखिए पेंशन योजना का लाभ, पुरानी पेंशन योजना का कितना बड़ा लाभ है। आप यहाँ देखिए कि चौरासी हज़ार नौ सौ सत्तर रुपया उनका अंतिम सैलरी था और उनको पेंशन कितना बन गया, पेंशन बन गया इकतालीस हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपये, इकतालीस हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपया इनका देख लीजिए यह पेंशन बन गया साथियों। तो यही पुरानी पेंशन योजना का लाभ है कि मान लीजिए कि उसके हाफ चौरासी हज़ार नौ सौ सत्तर के लगभग लगभग आधे के बराबर, लगभग क्या हो गया, लगभग आधा, अर्थात जो सैलरी होगा उसका लगभग आधा क्या बन जाएगा, आधा पेंशन बन जाएगा। अब साथियों जैसे जैसे सैलरी बढ़ेगी, अर्थात सैलरी पे डीए बढ़ेगा, अगर सैलरी पे डीए बढ़ेगा साथियों, डीए सैलरी पे अगर बढ़ता है तो वह पेंशन पर भी उनको डीए बढ़ता नजर आएगा, अर्थात जैसे जैसे सैलरी बढ़ेगी वैसे वैसे डीए भी इन बढ़ेगा, इनका पेंशन भी बढ़-, बढ़ोतरी होगी। तो आ-, आशा करते हैं कि आपके वीडियो समझ में आ गया हो, तो लाइक शेयर कमेंट करते हुए ऐसे यूजफुल वीडियो अगर पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।